हमारे जन्म के मूल कारण चंद्रमा के चक्र से जुड़े हैं। अगर ये मानव वूर्जा प्राणाली एक हजार आठ पूर्ण चंद्रमाओं को देखती हैं, जिसमें लगभग 84 साल लगते हैं, तो बहुत कम मदद के साथ, आप जन्म और मृत्यों के चक्र से परे जा सकते हैं। इस पृत्वी के लिए उर्जा का मुख्य स्त्रोत सूर्य है और आपका शरीर, धर्ती का पसिक टुकड़ा है। तो दुनिया में जो कुछ भी है, उस पर सूर्य का असर बहुत ज्यादा और बड़ा है। लेकिन हमारे सिस्टम पर चंद्रमा का असर भी जबरदस्त है। हाला कि इसके पास सूर्य के तरह उर्जा उठ सरजित करने का कोई तरीका नहीं है। लेकिन पृत्वी से इसके नजदीके के कारण ऐसा है। तो जब हम जीवन के तरीकों को समझना चाते हैं, जिस तरह ये बाहर से हमारे साथ घटित हो रहा है, तो हम सूर्य की ओर देखते है। जब हम समझना चाते हैं कि जीवन भीतर से किस तरह घटित हो रहा है तो हम चंद्रमा की ओर देखते हैं तो हमारे सिस्टम पर चंद्रमा के असर को नकारा नहीं जा सकता हमारे जन्म के बुन्यादी कारण चंद्रमा के चक्र से जुड़े हैं चंद्रमा के चक्र और स्त्री शरीर के स्वाभाविक जैविक चक्र सौफी सदी जुड़े हुए हैं। इसमें कोई संदेह नहीं है। तो हमारे जन्म का मूल स्त्रोत चंद्रमा के घूमने से जुड़ा है। क्योंकि शारिरिक रूप से हमारे जन्म और हमारे जीवन की जड़ इसी में हैं। कई मायनों में मैं तो कहूंगा आम तौर पर हमेशा नहीं। आम तौर पर महिलाएं कहीं अधिक अस्तित्व गत होती हैं। क्योंकि उनका शरीर चंद्रमा की भाषा बूलता है। समय की जानकारी रखने को हमें गलत नहीं समझना चाहिए। घडियों द्वारा समय की जानकारी रखना वो कुछ नहीं जानती हैं। वो बस यंत्रवत चलती रहती हैं। लेकिन मानव शरीर एक अलग तरीके से समय को जानता है, जो यांत्रिक प्रक्रिया नहीं है। वैसे पृत्वी और चंद्रमा का कक्षाओं में घूमना भी एक तरह से एक यांत्रिक प्रक्रिया है। लेकिन हमारे जीवन पर इसका जो परिणाम या असर होता है, वो यांत्रिक नहीं है। ये बहुत जीवन थे, अनुभव के स्थर पर इसका असर बहुत शक्तशाली है। मानव उर्जा के विकास में, इनसान की उर्जा प्रणाली के विकास में, अगर ये उर्जा प्रणाली एक हजार आठ पूर्ण चंद्रमाव को देख लेती है, जिसमें लगभग 84 साल लगते हैं, तो आपने 700 चक्रों को और 1800 चंद्र चक्रों को पूरा कर लिया होता है। अगर उन्होंने अपनी देख कुछ जागरूकता के साथ छोड़ी थी, थोड़ी सी भी जागरूकता के साथ, तो निश्चित रूप से वो वापस नहीं आने वाले हैं। अगर आप अपना जीवन बस 700 चक्र और 1800 चंद्र चक्रों को पूरा करने के लिए जी पाते हैं, तब आप अप धर्ती के साथ एक खास बंधन को तोड़ सकते हैं। प्रित्वी के साथ आपका बंधन तूट गया है। व्यापक रूप से और बहुत आसानी से, बहुत कम मदद से, भले ही आपको किसी भी चीज़ के बारे में कुछ पता ना हो। बहुत थोड़ी मदद से, आप जन्म और मृत्यू के चक्र से परे जा सकते हैं। च्योंकि प्रित्वी और उसके पदार्थ के साथ आपका बंधन, जिसकी आदाष्ट को आप अपने भीतर ढोते हैं, और आपकी आदाष्ट को जो पदार्थ में भी रहती है, उस बंधन को आप तोड़ देंगे। एक बार जब ये बंधन तूट जाता है, तब जो काम किये जाने की जरूरत है, वो बहुत आसान होता है। अगर आपके घर में उस उम्मुर का कोई बुजर्ग इंसान है, तो एक चीज जो आप देखेंगे, कि उनके जो भी गुणिया लक्षन थे, उनके बरताव और सामान व्यक्तित्व के गुणों के जो भी महत्वपून लक्षन थे, आप देखेंगे कि असी, तिरासी से पिचासी के बीच, कभी उनके ये लक्षन नाटकी ढंग से बदल जाएंगे। मान लीजिए, कोई इनसान बहुत चिड़चिड़ा था, आप देखेंगे कि चौरासी पिचासी साल की उम्र के बाद, अचानक वो बहुत खुश मिजाज और अच्छा इनसान बन जाता है, उसके चरित्र में कुछ बदलाव, कुछ महत्वपून परिवर्तन होंगे। क्योंकि कर्मबंधन जो उस इनसान को बरताव के एक खास पैटरन में जकड़े हुए है, डीला हो जाएगा। यही कारण है कि हम कहते हैं कि कोई इनसान अगर 84 साल की उम्र के बाद मरता है, हो सकता है कि उस मूर्ख ने कभी पूर्णिमा के चांद को देखने का आनन नहीं लिया हो, लेकिन उसके शरीर नहीं से देखा है। यहाँ वहाँ घूमता रहेगा और हम उससे बहुत आसानी से ठिकाने लगा सकते हैं, बस यू हैं, उसे किसी दूसरी प्रक्रिया से गुजरने की जरूरत नहीं है, भले ही उसने एक बिलकुल अना भिग्य जीवन जिया हो, लंबी उम्र का यही मैत्व है, लोग हमेशा लिए छुटकार अपा जाएं, क्योंकि एक बार जब आपकी कर्म सनरचना धीली हो जाती है, तो एक और गर्ब खोजना मुश्किल हो जाता है, ना मुम्किन नहीं, लेकिन मुश्किल, तो यही वो दौर होता है, जब कोई ऐसा व्यक्ति मौजूद होगा, जो इन चीजों क कहीं पर विसरजित कर देगा, जहां भी हो, भले ही उन्होंने अपने जीवन में किसी भी आध्यात्मी कायाम को नहीं जाना हो, तो अगर आप किसी भी चीज के लायक नहीं हैं, कम से कम, परियाप्त लंबे समय तक जिए, मेरे आसपास हैसमत कीजिए, अगर आप दुखी है तो अपने दुखों को कहीं और जाकर कीजिए और 84 की उम्र में आ जाएए, हम आनंद में लोगों के साथ रहना पसंद करेंगे, 84 की उम्र में आपका स्वागत है करेंगे तक जाएए, हम आनंद में आपका स्वागत है